31 दिसंबर 2021 एक छोटा सा काम कर लेना, पूरा वर्ष 2022 खुशियाँ आपके आँगन में बरसेंगी, पैसा आपके इशारों पर नाचेगा, ऐसी स्थिति आपकी हो जाएगी। तो वीडियो में बने रहिए और प्रोसीजर जानिए कि क्या ऐसा करना है आपको और क्या ऐसा उपलब्धि आपको पानी है जो आपको बहुत ज़्यादा खुशियाँ देने में समर्थ होगी। मैं हूँ आपकी अपनी डॉक्टर उमाश्री। मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है, आज भी आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? अपने हालचाल बचा बताते रहा कीजिए, अच्छा लगता है। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिसका नाम है डॉक्टर उमाश्री। यहाँ ऐसी ही जानकारी आपको मिली, मिलती है, दी जाती है, जिसे आप काफ़ी पसंद करते हैं। ये मैं नहीं कहती, आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स के द्वारा मुझे पता चलता है कि मेरे वीडियो आप बहुत पसंद करते हैं। और मेरे जो सब्सक्राइबर हैं सदा खुशहाल ज़िंदगी बसर करते रहें, मेरी हमेशा ब्लेसिंग्स उनके साथ में होती है। तो चलिए प्रोसीजर को जानते हैं और आपको बताते हैं 31 दिसंबर 2021 को आपको क्या क्रिया करनी है। मित्रों, आपको डस्टबिन जो होता है ना, वो लेना है और डस्टबिन में तीन चीज़ें स्पेशली रखनी है और वो तीन चीज़ें आपको डिस्पोज ऑफ करनी है, मतलब घर से निकाल देनी है डस्टबिन में, और डस्टबिन में भी फेंकना है आपको। डस्टबिन नया हो पुराना कोई मैटर नहीं करता, लेकिन वो आपको यूज़ में नहीं लेना है। कि कहीं का भी डस्टबिन आप ले सकते हैं, लेकिन डस्टबिन होना चाहिए और साबुत होना चाहिए, टूटा फूटा नहीं होना चाहिए डस्टबिन, साबुत होना चाहिए। अगर आपके घर में डस्टबिन नहीं है तो आप नया भी लेके आ सकते हैं, लेकिन वो फिर आपको फेंकना ही पड़ेगा। इसलिए पुराना ही अगर है डस्टबिन के रूप में आप यूज़ करते हैं तो उसी को यूज़ कर लीजिए, उससे भी आपको बेनिफिट होगा। और अगर आप डस्टबिन लाने में इंटरेस्टेड नहीं हैं तो थैली भी ले सकते हैं, कोई भी थैली ले लीजिए, काली थैली विशेष रूप से कारगर होगी। तो काली थैली भी आप ले लीजिए और उसमें तीन चीज़ें डालिए स्पेशली, और आपकी किस्मत तुरंत चमक जाएगी। आपको लेनी है लोहे की कील, लोहे की कील लेनी है। अगर आप पोस्टर पिन भी लेते हैं तो वो भी वो भी कवर करेगी, लेकिन पोस्टर पिन आपको सिल्वर कलर की लेनी है, गोल्डन कलर की नहीं लेनी है। मतलब लोहे के जैसी ही दिखती हुई पोस्टर पिन आप ले सकते हैं, अगर वो अवेलेबल नहीं है तो आपको लोहे की ही कील लेनी है। और आपको थोड़े से काले उड़द लेने हैं, काले उड़द ले लीजिए, और काले उड़द नहीं हो तो काला टूटा फूटा जूता ले लीजिए, जूता ले लीजिए और जूते में भी रख सकते हैं ये कील, और आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो जूते में भी आप रख सकते हैं। ये 31 दिसंबर 2021 को करना है, तो आ, मतलब टाइम आप ध्यान रखना, किसी भी समय रख कर सकते हैं, लेकिन ये 31 दिसंबर 2021 को ही ये प्रयोग आपको करना है। इसमें आपको बहुत सफलता मिलेगी। और तीसरी चीज़ और बता देती हूँ, पॉलिश की डिब्बी। तीसरी चीज़ है काले रंग की पॉलिश की डिब्बी।
ये आपकी किस्मत को चमका सकती है। काले रंग की जो ये पॉलिश की डिब्बी होती है वो शनि को रिप्रेजेंट करती है और आपके जो जीवन में दुख आते हैं, पीड़ाएँ आती हैं, अपमान आता है, ये शनि ग्रह की वजह से ही होते हैं। अगर आपके पिछले जन्म के कुछ खराब कर्म हैं तो इस जन्म में आपको शनि अनुशासन का पाठ पढ़ाता है और आपके जीवन में आपको दंड करता है आपकी गलतियों की वजह से, जो आपने इस जन्म जन्म में नहीं की होगी, पूर्व पूर्व जन्म में की गई गलती को भी इस जन्म में भुगतना पड़ता है और दंडनायक शनि ये डिसाइड करते हैं। तो शनि देव का हमेशा पूजन करिए और शनि देव को मनाइए जिससे शनिदेव आप पर कुपित ना हो। लेकिन शनि देव की ये कारक चीज़ें आप अपने घर में नहीं रखिए, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने लगेगा। जिनका कुंभ लग्न है और जिनका मकर लग्न है, तुला लग्न है, वृषभ लग्न है, उनको ये क्रिया नहीं करनी है। उनको इसके एवज़ में दूसरी चीज़ें अपने घर से निकालनी है। जैसे कि आपको जिनका मतलब अन्य लग्न है, जिन जो चार लग्न मैंने आपको बताई, इनके अलावा जो लग्न वाले हैं वो ये क्रिया करेंगे तो उनको बहुत फ़ायदा होगा। उन, उनको मतलब अपने घर से जैसे मे मेष लग्न के हिसाब से बता देती हूँ, मेष लग्न वाले जैसे अपने घर से कोई हरा भरा पौधा किसी को दान करते हैं तो उनको बहुत फ़ायदा होता है। और हरी मूंग की दाल भी आप दान कर सकते हैं, मतलब किसी को दे सकते हैं। और अपने घर से कुल कुल मिला के आपको निकालना है, हरी चीज़ कोई भी हो सकती है। मैं आपको आर्टिफिशियल प्लांट भी आप ले सकते हैं, वो भी आप, आपको अच्छा फ़ायदा देगा। वृषभ जो लग्न होते हैं उनको लाल चीज़ निकालनी चाहिए या पीली चीज़ अपने घर से निकालनी चाहिए। किसी भी निमित्त किसी भी व्यक्ति को दे दीजिए और गोल्डन चीज़ आप दान में करते हैं तो बहुत फ़ायदा आपको मिलता है। पीतल का बर्तन भी आप दान में दे सकते हैं, इससे भी आपके भाग्य जगते हैं। तांबे का बर्तन भी आप दान दान में दे सकते हैं, किसी को गिफ्ट भी दे सकते हैं और अपने घर से निकाल भी सकते हैं सिंबॉलिक रूप से, और ये आपको बहुत फ़ायदा देने लगेगा। मिथुन लग्न वालों को रेड कलर की लिपस्टिक किसी को दे देनी चाहिए, उनसे बहुत फ़ायदा उनको मिलने लगेगा। कर्क लग्न वाले कोई भी काली चीज़, जैसे मैंने बताया अभी, आप काली थैली में पॉलिश की डिब्बी, काला जूता और कील रख कर देते हैं, ये काम आप कर सकते हैं। सिंह लग्न वाले भी ये काम कर सकते हैं। और कन्या लग्न वालों को मसूर की दाल लाल थैली में रख के किसी को देनी है। ये प्रयोग आप करके देखिएगा, बहुत फ़ायदा आपको होगा। और तांबे का कोई कॉइन भी रख सकते हैं। तुला लग्न वालों को पीतल का बर्तन या चने की दाल किसी को गिफ्ट में देनी चाहिए, इससे उनको बहुत फ़ायदा मिलता है। गोल्डन कलर की कोई पन्नी भी आप दे सकते हैं किसी को। वृश्चिक लग्न वाले आर्टिफिशियल जो प्लांट होता है वो किसी को गिफ्ट में दे दें या ऐसे ही अपने घर से निकाल दें। पुरानी पुस्तकें किसी को दे दें, पुराने अखबार किसी को दे दें थैली बनाने के लिए, तो उनको बहुत फ़ायदा मिलने लगेगा और 2022 में उनकी किस्मत चमकेगी और धन ही धन उनके जीवन में आएगा।
धनु लग्न वालों को शनि संबंधी उपाय करना है, जो मैंने आप काली थैली में रखने को बोला है। और मकर लग्न वाले और कुंभ लग्न वालों को अलग उपाय बता रही हूँ। मकर लग्न वालों को गुड़ दान में देना है या गिफ्ट में देना है किसी को, जो खा ले, या तिल के लड्डू भी आप दे सकते हैं या गुड़ की पपड़ी भी दे सकते हैं, आपको बहुत फ़ायदा होने लगेगा। कुंभ लग्न वालों को अपने घर से कोई भी रस्सी निकाल देनी चाहिए। ऊन के गोले जो पुराने होते हैं, जो स्वेटर बुनने के काम में नहीं आते हैं, वो किसी को दे देंगे तो उनको बहुत फ़ायदा हो मिलेगा। मीन लग्न वाले शनि वाले, शनि वाला उपाय कर सकते हैं। ये उपाय सभी के लिए कारगर हैं, इनको आप चेंज भी कर सकते हैं। अगर आपके पास ये चीज़ उपलब्ध नहीं है, उसके सब्सटीट्यूट के रूप में उसी रंग की चीज़ भी ले सकते हैं, उससे भी आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप ये उपाय करके देखिएगा, 2022 आपकी किस्मत को बहुत ज़्यादा चमकाएगा और आपके घर में धन ही धन का ढेर लग जाएगा और आपके लग्जरियस लाइफ हो जाएगी, क्योंकि शुक्र का नंबर है और शुक्र देव सभी को मालामाल करने में समर्थ हैं। तो आज का वीडियो अगर ज़रा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो इसको लाइक करना, शेयर करना सभी से जानकारी, और कमेंट सेक्शन में आके बताना कि इस वीडियो से आपने क्या सीखा और क्या आप जानना चाहते हैं मैं कैसी वीडियो आपके लिए बनाऊं जो आपको फ़ायदा पहुंचा सके। तो आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूं। उससे पहले निवेदन है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, जिसका नाम है डॉक्टर उमाश्री, और सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना और ऑल पर क्लिक करना, जिससे इसी तरह की बेहतरीन जानकारी भविष्य में आपको प्राप्त होती रहे और आप धनवान जल्दी बने। आज का वीडियो समाप्त करती हूँ। बहुत धन्यवाद।